नमस्कार, मैं neyaz Khan और आप देख रहे हैं N M F news. इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है और वो खबर ये है कि D M D K प्रमुख Vijaykant का निधन हो गया है। जी हां, Captain Vijaykant जो कि राजनेता के साथ साथ अभिनेता भी थे और उनका निधन हो गया है। उन्हें कुछ दिनों पहले ही hospital में भर्ती कराया गया था, जिसके बाद उनके अंदर कोरोना पॉजिटिव देखा गया था और उनका इलाज चल रहा था। लेकिन अब ये खबर आ रही है कि अब उन्होंने अंतिम सांस ली है और उनका निधन हो गया है। जैसा कि आपको पता है कि ठंडी का मौसम आ चुका है और इस मौसम में कोरोना के वेरिएंट्स जो हैं वो देखे जाते हैं, तो इसी तरीके से कोरोना के नए वेरिएंट्स फिर से देखे जा रहे हैं। देश के कई हिस्सों में कोरोना पॉजिटिव लोग पाए जा रहे हैं, कोरोना के नए मामले सामने आ रहे हैं और इसी कोरोना पॉजिटिव होने की वजह से उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। जब उनकी तबीयत खराब हुई तो उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया और जब जांच में उनका कोरोना पॉजिटिव आया और फिर उसके बाद उनकी तबीयत ज़्यादा खराब हुई, जिसके बाद उन्हें वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया था। लेकिन अब जो पार्टी की तरफ से बताया गया वो ये है कि उन्होंने M I O T अस्पताल में अंतिम सांस ली है। जी हां, अभिनेता, राजनेता और D M D K प्रमुख Captain Vijaykant का अब निधन हो चुका है। मेडिकल बुलेटिन जारी करते हुए बताया गया कि निमोनिया के कारण भर्ती होने के बाद Captain Vijaykant वेंटिलेटर सपोर्ट पर थे। मेडिकल स्टाफ के सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस की सुबह उनका निधन हो गया है। तो इस तरीके से उनके निधन के बाद उनकी पार्टी के साथ साथ पूरे देश भर में गम का माहौल है और उनके निधन के बाद कई नेताओं ने भी शोक प्रकट किया है। आपको बता दें कि भाजपा नेता खुशबू सुंदर ने एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा कि हमने एक रत्न खो दिया है, गोल्डन हार्ट वाला एक शख्स जो वास्तव में बहुत कुछ का हकदार था। हमारे प्यारे कैप्टन, हमारे Vijaykant सर, आपकी आत्मा को शांति मिले। उनके परिवार, प्रशंसकों और समर्पित पार्टी कार्यकर्ताओं के प्रति गहरी संवेदना। ओम शांति। आपको बता दें कि D M D K प्रमुख बीस नवंबर को ही अस्पताल में भर्ती किए गए थे और इसी महीने अस्पताल से घर भी वापस लौटे थे। Vijaykant का अस्पताल में सांस की बीमारी का इलाज चल रहा था। Vijaykant की अगर फिल्मी जर्नी की बात की जाए तो उनका फिल्मी करियर भी बहुत शानदार रहा है। उन्होंने कई हिट फिल्में दी हैं और एक सौ चौवन फिल्मों में उन्होंने अभिनय किया है। फिल्मों के बाद वो राजनीति में आए। उन्होंने D M D K की स्थापना की और विरोधाचलम और ऋषिवंडियम निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हुए दो बार विधानसभा के सदस्य के रूप में काम भी किया है और इसके अलावा वो विपक्ष के नेता भी रहे हैं। उनका राजनीतिक करियर तब चरम पर था जब वो दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार सोलह तक तमिलनाडु विधानसभा में विपक्ष के नेता बने। तो ये उनका पूरा का पूरा राजनीतिक करियर है, लेकिन अब उनका राजनीतिक करियर समाप्त हो चुका है क्योंकि Captain Vijaykant का निधन हो चुका है और ये निधन कोरोना पॉजिटिव होने की वजह से हुआ है, ऐसा कहा जा रहा है, क्योंकि जब उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी तो उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था और उनका इलाज चल रहा था। हालांकि नवंबर के महीने में भी उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया था और फिर वो घर वापस लौट भी आए थे, लेकिन अचानक फिर से उनकी तबीयत खराब हुई और उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया और जब अस्पताल में जांच हुआ तो पता चला कि उनके अंदर कोरोना पॉजिटिव है और सांस लेने में उन्हें दिक्कत हो रही है और आखिरकार उन्होंने अंतिम सांस ली और उनका निधन हो चुका है।